अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि जो हमने पॉप का एल्गोरिथम देखा था लास्ट लेक्चर में, अब उसको अगर हमको सी प्लस प्लस में उसके लिए फ़ंक्शन लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे? हमने बोला इंट पॉप। इंट पॉप क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारा यहाँ पे एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न हो रहा है, इसलिए हमने फ़ंक्शन का रिटर्न टाइप इंटीजर रखा हुआ है। और वैल्यू एक वेरिएबल है जो होल्ड कर रहा है वो वैल्यू जो हम डिलीट करवा रहे हैं हमेशा टॉप ऑफ स्टैक से। तो हमने यहाँ चेक किया क्या top of stack is equals to minus one है। यहाँ डबल इक्वल्स टू और सिंगल इक्वल्स टू में फ़र्क होता है। सिंगल इक्वल्स टू का मतलब होता है आप, जैसे हम मैंने लिखा value is equals to minus one, इसका मतलब होता है आप राइट हैंड साइड की वैल्यू लेफ्ट हैंड साइड में असाइन कर रहे हो। और अगर मैंने ऐसा लिखा value double equals to minus one, तो इसका मतलब है हम दोनों की इक्वालिटी चेक कर रहे हैं, मतलब कंपेयर कर रहे हैं। तो जब आप प्रोग्राम बनाएँगे तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि आप सिंगल इक्वल्स टू यूज़ कर रहे हो कि double equals to. Single equals to use करेंगे तो मतलब हम असाइन कर रहे हैं माइनस वन वैल्यू नाम के वेरिएबल को, ठीक है। तो हमें यहाँ पे असाइन नहीं करना है, हमको क्या करना है, हमें चेक करवाना है कि दोनों इक्वल है कि नहीं। Top of top of stack की वैल्यू माइनस वन है और ये माइनस वन है, तभी दोनों इक्वल कहलाएँगे। तो यहाँ असाइनमेंट नहीं हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, इक्वालिटी चेक कर रहे हैं, ठीक है। तो जब प्रोग्राम लिखेंगे तो ये थोड़ा सा हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। फिर अगर इक्वल है माइनस वन, मतलब माइनस कभी एरे नेगेटिव वैल्यू को पॉइंट नहीं कर सकता, इसका मतलब है स्टैक हमारा एम्प्टी है। अगर एम्प्टी नहीं है तो फिर हम डिलीट कर सकते हैं वैल्यू। तो हमने वैल्यू कहाँ पे निकाल दी, वैल्यू नाम के वेरिएबल में, जो भी टॉप ऑफ स्टैक में वैल्यू जिसको पॉइंट कर रहा था उसको हमने वैल्यू नाम के वेरिएबल में डाला, टॉप ऑफ स्टैक को एक माइनस वन किया, ठीक है। और फिर उसके बाद जो भी एलिमेंट हमारा वैल्यू में आया जो टॉप से हम रिमूव करना चाहते हैं वो यूज़र को हम सी आउट करा सकते हैं, ठीक है। और हम यहाँ पे हम रिटर्न वैल्यू भी करा रहे हैं, मतलब ये ये जो हमारा फंक्शन है जो भी डिलीटेड वैल्यू है ये यहाँ प्रिंट तो हो ही रही है, ये हमारे मेन प्रोग्राम में रिटर्न भी हो रही है। Thank you.